हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका SURESH JOSHI CLASSES में। और आज हम करंट अफेयर्स का पार्ट सेवन्थ लेकर आए हैं और इससे पहले छः पार्ट हमने करंट अफेयर्स के अपलोड कर लिए हैं, तो आप उन्हें ज़रूर देख लीजिए। और आज हम सातवां भाग लेकर आ रहे हैं करंट अफेयर्स का, ठीक है, जो डेली हो रहा है दोस्तों उससे रिलेटेड, और जो पिछला कोई टॉपिक इंपॉर्टेंट है वो सारे हम इसमें कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर का सातवां भाग, ठीक है। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, world haemophilia day. World haemophilia day कब मनाया जाता है? 17 अप्रैल को। 17 अप्रैल, 17, 17 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? हीमोफीलिया दिवस। और दोस्तों इस बार ये 30 कौन से नंबर का मनाया गया है? 30वें नंबर का मनाया गया है हीमोफीलिया दिवस। अब दोस्तों हीमोफीलिया क्या होता है, हम इस पर अब डिस्कशन करेंगे थोड़ा कि क्या-क्या होता है हीमोफीलिया में और ये बीमारी कैसी है। तो हीमोफीलिया एक कैसी बीमारी होती है? आनुवंशिक, जेनेटिक डिजीज होती है। आनुवंशिक समझ गए होंगे, जो पुरानी पीढ़ी से नई पीढ़ी में आ जाए। तो हीमोफीलिया एक आनुवंशिक बीमारी होती है और हर साल 17 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? हीमोफीलिया दिवस। और किसके सम्मान में? फ्रैंक श्रावेल, फ्रैंक श्रावेल, इनके सम्मान में क्या मनाया जाता है दोस्तों? हीमोफीलिया दिवस। फ्रैंक श्रावेल, इनके सम्मान में हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इन्होंने 1963 में, 1963 में एक सस-, ए, ऑर्गेनाइजेशन की क्या की थी स्थापना, जिसका नाम था world federation of haemophilia. World federation of haemophilia के संस्थापक हैं फ्रैंक श्रावेल। तो इन्हीं के सम्मान में हर साल 17 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? हीमोफीलिया दिवस। और ये 1963 में संस्था बनी थी और इसका हेड ऑफिस है दोस्तों वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया का हेड ऑफिस कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल, और मॉन्ट्रियल कहाँ पर पड़ता है? कनाडा। यदि ये पूछ ले कि मॉन्ट्रियल बताइए कौन से देश में है, तो कनाडा में है, यहीं पर इसका क्या है? Head office. अब यदि हम इस बार 2020 की थीम की बात करें कि इस बार की थीम क्या है, तो इस बार की थीम है गेट एंड इन्वॉल्व। इस बार की जो थीम है वो क्या है? गेट एंड या गेट इन्वॉल्व्ड, ये याद कर लेना। गेट इन्वॉल्व्ड क्या है इस बार की थीम है, ठीक है दोस्तों। तो ये तो था अभी करंट अफेयर्स में ठीक है दोस्तों, तो ये तो अभी करंट अफेयर्स का आपको पार्ट बता दिया है। अब थोड़ा इसके बारे में बता देते हैं हम, हीमोफीलिया के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। देखो दोस्तों, जो हीमोफीलिया होता है, मैं आपको बिल्कुल नॉर्मली भाषा में, बिल्कुल नॉर्मली लैंग्वेज में आपको समझाऊंगा कि एक साधारण भाषा में हीमोफीलिया क्या है। हमारे शरीर में कुछ प्रोटीन होते हैं दोस्तों, हमारे शरीर में कुछ प्रोटीन होते हैं जिन्हें क्या कहते हैं, clotting factor. Clotting factor, clotting का मतलब जो क्या करते हैं, चीज़ों को जमाने में मदद करते हैं। कुछ क्लोटिंग फैक्टर होते हैं हमारे शरीर में और जिन्हें हम क्या कहते हैं, ये एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं। तो दोस्तों जब ये क्लोटिंग फैक्टर हमारे शरीर में कम हो जाते हैं तो खून क्या होगा, चोट लग गई तो बहना शुरू कर देगा। यानी ये क्लोटिंग फैक्टर खून को बहने से क्या करते हैं, रोकते हैं। और जब ये क्लोटिंग फैक्टर कम हो जाते हैं ये प्रोटीन, तो उसके कारण जो बीमारी होती है दोस्तों, वो कैसी बीमारी है, हीमोफीलिया। और एक जेनेटिक बीमारी होती है। और हीमोफीलिया दो प्रकार का होता है, एक हीमोफीलिया ए होता है और एक हीमोफीलिया बी होता है। और यदि हीमोफीलिया ए हुआ है दोस्तों तो उसके शरीर में फैक्टर आठ की कमी होती है। ये भी पूछा जाता है दोस्तों, ध्यान से सुनना कि यदि हीमोफीलिया ए है तो कौन से फैक्टर की कमी होती है, फैक्टर एट। और यदि हीमोफीलिया बी है तो जो क्लॉटिंग फैक्टर होता है वो कौन सा होता है, फैक्टर नाइन कम हो जाता है। यदि हीमोफीलिया बी है तो फैक्टर नाइन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, ठीक है। तो यानी हीमोफीलिया क्या है, एक ब्लड क्लॉटिंग डिसऑर्डर है। नॉर्मली आप समझ गए होंगे कि एक ब्लड क्लॉटिंग डिसऑर्डर है दोस्तों, यानी जेनेटिक बीमारी है ये, ठीक है। भाई इसमें क्या होता है कि ब्लड क्लॉट नहीं हो पाता है, क्लॉट का मतलब जमना। अगला क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि थ्रोम्बोप्लास्टिन की कमी हो जाती है दोस्तों इसमें, ये भी याद कर लेना, थ्रोम्बोप्लास्टिन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, थ्रोम्बोप्लास्टिन। और जब इसकी कमी हो जाती है शरीर में तो खून जमने से, मतलब खून बहते रहेगा, जमेगा नहीं। यानी बताओ थ्रोम्बोप्लास्टिन शरीर में क्या काम करते होंगे, खून को जमाने में मदद करते हैं। और जब थ्रोम्बोप्लास्टिन की कमी हो जाती है तो खून क्या होता है, नहीं जमता है, चोट लगने पर खून बहते रहता है। और इसी के लिए हीमोफीलिया को दोस्तों शाही बीमारी भी कहते हैं, ठीक है। अगला पूछ लेते हैं कि शाही रॉयल डिजीज, शाही बीमारी के नाम से हीमोफीलिया को जाना जाता है, रॉयल डिजीज। अब शाही बीमारी क्यों कहते हैं, क्योंकि ब्रिटेन के राजघराने में ये बीमारी है और ब्रिटेन में सोचो जो शाही लोग हैं उनके पास भी इसका इलाज नहीं है, तो यानी कैसी बीमारी है, शाही बीमारी। तो अभी हाल ही में सत्रह अप्रैल को दोस्तों ही विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया गया है और थीम क्या है, गेट इन्वॉल्व्ड।
अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं कि किस इंटरनेशनल एयरलाइंस ने अपने यात्रियों के लिए दुनिया का पहला कोरोना वायरस ब्लड टेस्ट शुरू किया है, जो कि 10 मिनट में रिजल्ट देता है। इसका मतलब क्या है, एक इंटरनेशनल एयरलाइंस है, ये दुनिया की पहली एयरलाइंस है जो क्या कर रही है, एयरपोर्ट में ही या एयरलाइंस के अंदर ही क्या कराएगी, कोरोना वायरस का टेस्ट कराएगी और 10 मिनट में रिपोर्ट क्या कर देगी, आपको सौंप देगी। तो ये कौन सी एयरलाइंस है दोस्तों? Emirates airlines, Emirates, Emirates airlines याद कर लेना, ये दुनिया की पहली एयरलाइंस बन चुकी है। एमिरेट्स एयरलाइंस यूएई की है, तो एमिरेट्स एयरलाइंस पहली एयरलाइंस बन चुकी है जो क्या करेगी, ऑन साइट, समझ लो ऑन साइट कोविड टेस्ट। भाई ऑन साइट का मतलब उसी समय एयरलाइंस में ही क्या करेगी, कोविड नाइन्टीन का टेस्ट करेगी, जांच करेगी और 10 मिनट में पता लगा लेगी भाई ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। ठीक है, एमिरेट्स एयरलाइंस। अगला टॉपिक है भारतीय रेल परिवहन दिवस कब मनाया जाता है? 16 अप्रैल। जो इंडियन रेलवे जो ट्रांसपोर्ट डे है, भारतीय रेल परिवहन दिवस 16 अप्रैल को मनाया जाता है दोस्तों, क्योंकि 16 अप्रैल, 16 अप्रैल अठारह में 1853 भारत में पहली बार क्या चली थी, ट्रेन चली थी, जो कि मुंबई से थाने, मुंबई से थाने चली थी। आप सबको पता है ये कि मुंबई से थाने 16 अप्रैल अठारह में, जो कि 21 मील का रूट था, लगभग 34 किलोमीटर का रूट था, और यहाँ पर पहली बार भारत में ट्रेन चली थी जिसमें 14 कोच थे। तो इसी के लिए 16 अप्रैल को क्या मनाते हैं, भारतीय रेल परिवहन दिवस। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं दोस्तों, वैसे इससे पहले भी भारत में ट्रेन चल चुकी थी, ध्यान से सुनना। 22 दिसंबर अठारह सौ इक्यावन को भारत में पहली बार ट्रेन चली थी, यानी इससे पहले भी चली थी। 22 दिसंबर 1851 को, यानी अठारह सौ इक्यावन को क्या चली थी, भारत में पहली बार ट्रेन चल चुकी थी रुड़की से पिलन कलियार, रुड़की से पिलन कलियार। लेकिन दोस्तों ये कैसा रूट था, प्रैक्टिकल रूट था, यहाँ पर कोई पैसेंजर नहीं गए थे। इसमें तो जो अठारह सौ तिरपन में चली थी लगभग 400 लोग गए थे, लेकिन जो 22 दिसंबर अठारह सौ इक्यावन को गई थी ये केवल एक प्रैक्टिकल रूट था, यानी प्रयोग कर रहे थे कि भाई ठीक है ये सफल है या नहीं है। तो वैसे तो सबसे पहले 22 दिसंबर अठारह सौ इक्यावन को रुड़की से पिलन कलियार, ठीक है। लेकिन एक प्रैक्टिकल फॉर्म में थी और वैसे 16 अप्रैल अठारह को इसी के लिए 16 अप्रैल को भारतीय रेल परिवहन दिवस मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अच्छा, यहाँ पर दोस्तों यदि ये पूछ ले कि भारत में रेल मंत्री कौन है, तो रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। पीयूष गोयल भारत के क्या हैं? रेलवे मिनिस्ट्री इनके पास है। और भारत के जो रेलवे मंत्रालय के चेयरमैन हैं, चेयरमैन वो कौन है? विनोद कुमार यादव। विनोद कुमार यादव। तो विनोद कुमार यादव ये क्या है? चेयरमैन है भारतीय रेलवे के। और भारत में इंडियन रेलवे का पिता किसे कहते हैं? लॉर्ड डलहौजी को। आपने सुना होगा कि भारत में इंडियन रेलवे का पिता किसे कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी, क्योंकि उन्हीं के समय अठारह में पहली बार ट्रेन भी चली थी। और भारत में रेल का जो डेवलपमेंट है उसका श्रेय भी किसको जाता है? लॉर्ड डलहौजी को जाता है। इसी के लिए उन्हें फादर ऑफ इंडियन रेलवे भी कहते हैं। और कभी पूछ ले कि जॉन मथाई, जॉन मथाई दोस्तों ये कौन थे? First railway minister of independent India. यानी इंडिपेंडेंट का मतलब जब भारत स्वतंत्र हो गया था तो पहला जो रेलवे मंत्रालय था वो किसके पास आया था? John Mathai, first railway minister of independent India. अगला क्वेश्चन है करंट अफेयर्स में, हाल ही में किस नेशनल पार्क में जानवरों को क्वारंटीन करने के लिए अलग वार्ड बनाए गए हैं? अलग, अलगाव नहीं है, अलग। हाल ही में किस नेशनल पार्क में जानवरों को क्वारंटीन करने के लिए अलग क्या बनाए गए हैं? वार्ड बनाए गए हैं। तो दोस्तों कौन सा नेशनल पार्क है? Jim Corbett national park. Jim Corbett national park. दोस्तों ये पहला अभी नेशनल पार्क ऐसा बन चुका है जहां पर जानवरों को क्वारंटीन करने के लिए क्या बनाए जा रहे हैं? अलग वार्ड बनाए गए हैं। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क 1936 में भारत का पहला नेशनल पार्क बना था और नाम था Markham Hilly, Markham Hilly national park. 1936 में बना था, माकम हेली नेशनल पार्क था। फिर 1954 में इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क हो गया, रामगंगा नेशनल पार्क। और 1955-56 में इसका नाम जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया।
1955-56 में इसका नाम जिम कॉर्बेट। तो जिम कॉर्बेट का पुराना नाम रामगंगा और रामगंगा का पुराना नाम माकम हेली। रामगंगा इसके लिए पड़ा क्योंकि यहीं पर एक नदी बहती है रामगंगा, जो कि गंगा की सहायक नदी है। और इसी जिम कॉर्बेट से 1 अप्रैल 1973 को 1973 में क्या आया था? Project tiger. तो दोस्तों भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत भी कहाँ से हुई थी? Jim Corbett national park Uttarakhand से। और कैलाश संखाला को, कैलाश संखाला को क्या कहा जाता है? टाइगर मैन ऑफ इंडिया, क्योंकि इनकी वजह से प्रोजेक्ट टाइगर आया तो कैलाश संखाला को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहते हैं। और बिली अर्जन सिंह को, बिली अर्जन सिंह को यूपी का टाइगर मैन कहते हैं। दुधवा नेशनल पार्क आपने सुना होगा, तो बिली अर्जन सिंह को यूपी का क्या कहते हैं? Tiger man. तो हाल ही में यदि पूछ ले कि किस नेशनल पार्क में जानवरों को क्वारंटीन करने के लिए अलग वार्ड बनाए गए हैं, तो कहाँ पर? जिम कॉर्बेट में। आपने सुना होगा क्योंकि यूएसए के न्यूयॉर्क में पहला केस आ चुका है जानवरों का, जहां पर एक बाघ को क्या हुआ है? कोरोना हुआ है। भाई आपने सुना होगा, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया सारा है, वो देख लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है? हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है? तो किस देश ने किया है? North Korea. नॉर्थ कोरिया ये वो देश है जिसने हाल ही में क्या किया है? एक एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है। 14 अप्रैल को अभी इसने क्या किया था? परीक्षण किया था, जो कि 150 किलोग्राम, 150 किलोमीटर रेंज की है, जो कि 150 किलोमीटर रेंज की है। एयर टू सरफेस मिसाइल है, एयर टू सरफेस यानी हवा से सतह में मार करने वाली मिसाइल है और 150 किलोमीटर रेंज की क्या है दोस्तों ये मिसाइल है। और हाल ही में नॉर्थ कोरिया ने, सोचो इस कोरोना बीमारी के बीच में भी नॉर्थ कोरिया क्या कर रहा है? परीक्षण कर रहा है किसका? मिसाइल का। यानी अपने आप में एक यूनिक कंट्री है, क्योंकि आप सबको पता ही है, क्योंकि यहाँ के जो प्रेसिडेंट है कौन है? किम जोंग उन। सुना होगा किम जोंग उन, जो कि अपने अजीब हरकतों के लिए पूरे दुनिया में मशहूर है। तो उसी ने अभी एक परीक्षण करवाया यहाँ पर नॉर्थ कोरिया में, 150 किलोमीटर रेंज की मिसाइल है। तो यदि पूछ ले कि हाल ही में किस देश ने एंटी शिप मिसाइल का परीक्षण किया है, नॉर्थ कोरिया। और नॉर्थ कोरिया, देखो दोस्तों एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये भी बनता है कि दुनिया में पहले केवल 5 देश थे जिनके पास हाइड्रोजन बम था। नॉर्थ कोरिया दुनिया का छठा देश बन चुका है जिसके पास क्या है? हाइड्रोजन बम 2016 में नॉर्थ कोरिया छठा देश बन गया था। तो आज दुनिया में टोटल छह देश हैं जिनके पास हाइड्रोजन बम है, जो कि एक बहुत ही खतरनाक क्या है, बम है। आपको सबको पता है कि भाई एक जो एक परमाणु बम होता है और एक हाइड्रोजन बम, तो हाइड्रोजन बम ज़्यादा खतरनाक होता है बजाय परमाणु बम के। अच्छा, नॉर्थ कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। प्योंगयांग ये क्या है? नॉर्थ कोरिया की कैपिटल प्योंगयांग। यहाँ की करेंसी है के पी डब्ल्यू, यानी कोरिया पीपल्स वॉन, वॉन कहते हैं इसे, कोरिया पीपल्स वॉन यहाँ की क्या है? करेंसी है। प्रेसिडेंट आपको बता दिया है किम जोंग उन, और कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। और नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया से, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया से 38 डिग्री पैरेलल लाइन से क्या होता है? अलग होता है। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच कौन सी लाइन है? 38 डिग्री समानांतर रेखा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को दुबई स्थित क्रिकेट एकेडमी का, देखो क्रिकेट एकेडमी है दुबई में, क्रिक किंगडम का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को दुबई में स्थित एक क्रिकेट एकेडमी है क्रिक किंगडम, यहाँ का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा, रोहित शर्मा को क्या किया गया है? यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। क्रिक किंगडम नाम का एक क्रिकेट एकेडमी है कहाँ पर? दुबई में। और इससे पहले रोहित शर्मा को हाल ही में आपने सुना होगा ला लीगा एक फुटबॉल क्लब है, ये भी लिख लेना, ला लीगा फुटबॉल क्लब है, कहाँ का? एक स्पेनिश, स्पेनिश दिख रहा है, स्पेनिश एक क्या है? फुटबॉल क्लब है, यहाँ का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और अभी रिसेंटली कहाँ का? क्रिक किंगडम, जो कि एक दुबई की क्या है? क्रिकेट एकेडमी है, यहाँ का भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है जफर सरफराज। जफर सरफराज ये पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर जिनका हाल ही में कोविड नाइन्टीन बीमारी के कारण निधन हुआ है। कोविड नाइन्टीन दोस्तों जफर सरफराज पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है कोरोना वायरस के कारण। कहाँ के हैं? पाकिस्तान के। जफर सरफराज। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। इस्लामाबाद यहाँ की क्या है? कैपिटल है। यहाँ की यदि करेंसी पूछ ले तो पाकिस्तानी रुपया, पाकिस्तानी रुपया यहाँ की करेंसी है। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट आरिफ अल्वी। आरिफ अल्वी यहाँ के क्या हैं? राष्ट्रपति हैं आरिफ अल्वी। और यहाँ के प्रधानमंत्री पीएम कौन है? इमरान खान। इमरान खान यहाँ के क्या हैं? प्रधानमंत्री। और भारत और पाकिस्तान के बीच, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन कौन सी लाइन है? रेड क्लिफ, रेड क्लिफ ये लाइन भी किसके बीच है? भारत और पाकिस्तान के बीच। और कौन सी है? 24 डिग्री समानांतर रेखा, 24 डिग्री पैरेलल लाइन, यानी 24 डिग्री यदि आएगा कि रेखा किसके बीच है 24 डिग्री, तो भारत और पाकिस्तान के बीच है। सर क्रीक और कोरी क्रीक ये भी भारत और पाकिस्तान के बीच बाउंड्री बनाने का काम करती है। सर क्रीक, कोरी क्रीक, 24 डिग्री, रेड क्लिफ, ये सारी लाइनें क्या करती हैं? बाउंड्री बनाने का काम करती हैं भारत और पाकिस्तान के बीच। तो यहीं के थे कौन? जफर सरफराज, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। अगला, पेटीएम जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी या सीईओ कौन बने हैं? तो विनीत अरोड़ा। विनीत अरोड़ा ये पेटीएम जो कंपनी है, पेटीएम जनरल इंश्योरेंस के नए क्या बने हैं? सीईओ या एमडी। देखो जो ये पेटीएम इंश्योरेंस, देखो यदि आप खाली पेटीएम की भी बात करोगे, पेटीएम 2010 में क्या हुआ था, ये कंपनी क्या थी, बनी थी पेटीएम, और पेटीएम जनरल इंश्योरेंस भी तभी आई थी 2010 में। इस फाउंडेशन जो पेटीएम फाउंडेशन है 2010 में आई, इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? नोएडा। पेटीएम फाउंडेशन 2010 में आई थी, हेड ऑफिस नोएडा में है। और मेन पेटीएम की बात करोगे तो इसके सीईओ कौन है? विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा, विजय शेखर शर्मा इसके क्या है? सीईओ। लेकिन पेटीएम जनरल इंश्योरेंस आएगा दोस्तों तो इसके सीईओ या एमडी कौन है? विनीत अरोड़ा, जिनको हाल ही में बनाया गया इसका सीईओ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस देश ने डब्ल्यू एच ओ की फंडिंग को रोकने का आदेश दिया है? वो कौन सा देश है जिसने हाल ही में कहा है कि जो हम डब्ल्यू एच ओ को फंडिंग करते हैं हर साल उस पर हम रोक लगाएंगे? तो यूएसए, अमेरिका। दोस्तों अमेरिका ने हाल ही में इसके ऊपर जो डब्ल्यू एच ओ को फंडिंग देता था इस पर क्या लगा दिया है? रोक। अब रीजन क्या है, ध्यान से सुनना। अभी डोनाल्ड ट्रंप ने एक स्टेटमेंट दी थी और इन्होंने इसके ऊपर जो स्टेटमेंट दी है डब्ल्यू एच ओ के ऊपर, इसमें इन्होंने डब्ल्यू एच ओ की तैयारियों पर सवाल खड़े कर दिए हैं दोस्तों। इन्होंने ये कहा है कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने अभी ये कहा था कि डब्ल्यू एच ओ ने जो इस वायरस पर काम कर रहा है ये ठीक से नहीं कर रहा है। वायरस का मतलब जो कोरोना बीमारी आ रही है, सबसे पहले सबको पता है कि चीन के वुहान से आई थी, तो चाइना ने, सॉरी डब्ल्यू एच ओ ने इस पर सही तरीके से काम नहीं किया, सीधे अभी ट्रंप ने कहा है। और क्योंकि डब्ल्यू एच ओ जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसको सबसे बड़ा फंड कौन देता है?
अमेरिका हर साल 40 से 50 करोड़ डॉलर, सोचो इतना बड़ा फंड अकेले कौन देता है? अमेरिका। और वहीं चीन लगभग 4 करोड़ डॉलर देता है और उसके मुकाबले सबसे बड़ा जो यहाँ पर फंडिंग देता है वो कौन देता है? अमेरिका। तो ट्रंप ने अभी इस पर सवाल खड़े कर दिए हैं और फंड देने से क्या कर दिया, रोक लगा दी है, क्योंकि ये कहा गया है कि अभी डब्ल्यू एच ओ सही से काम नहीं कर रहा है। कोरोना के खिलाफ डब्ल्यू एच ओ ने सही कदम सही टाइम पर नहीं उठाए, ये अभी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था। और अभी हाल ही में जब जी ट्वेंटी मीटिंग हुई थी तब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा था कि डब्ल्यू एच ओ जैसी संस्थाओं में बदलाव और सुधार की क्या है, ज़रूरत है। भाई जो डब्ल्यू एच जैस, डब्ल्यू एच ओ जैसी संस्थाएं हैं इन पर क्या करना चाहिए, बदलाव और सुधार। केवल कोरोना बीमारी के कारण इस बार डब्ल्यू एच ओ पर सवाल खड़े हो गए हैं कि आपने अभी तक इसकी तैयारियों पर सही से काम क्यों नहीं किया। वैसे तो डब्ल्यू एच ओ ने चेचक बीमारी को पूरे दुनिया से, जो चिकन स्मॉल पॉक्स होता है, उस बीमारी को पूरे दुनिया से ख़त्म कर दिया था। पोलियो को 99% इसने कम कर दिया था और इबोला वायरस जैसी खतरनाक बीमारियां जो कि कोरोना से भी ज़्यादा फैलती है उस पर डब्ल्यू एच ओ ने बहुत बढ़िया काम किया। लेकिन अभी जो ये कोरोना बीमारी है इसमें कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ के ऊपर सवाल खड़े हो गए हैं कि बताइए आपने इस पर क्या तैयारी की और तैयारी की तो इतना ज़्यादा ये कैसे फैल गया। दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य दिवस हर साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल अभी मनाया गया है 1948 में हुई थी। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बनी थी इस दिन, इसी के लिए हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। और पहली बार 1950 में विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया था। 1950 में पहली बार मनाया गया है और अभी हाल ही में 2020 में मनाया है 7 अप्रैल को। अब बात करें कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? जेनेवा। इसका हेड ऑफिस कहाँ पर है? जेनेवा। इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं, जो इसके हेड हैं, वो हैं Tedros, Tedros Adhanom, Adhanom, Tedros Adhanom, Tedros Adhanom इसके क्या हैं? डायरेक्टर जनरल हैं। और 3 इसके डिप्टी डायरेक्टर जनरल हैं। डब्ल्यू एच ओ में वर्तमान में 3 क्या हैं? डिप्टी डायरेक्टर जनरल। आप लिख लेना, मैं बता देता हूं। सौम्या स्वामीनाथन, ये भारतीय मूल की हैं, सौम्या स्वामीनाथन। दूसरा पीटर सलमा, पीटर सलमा और तीसरा जेम एलिसन, जेम एलिसन। तो सौम्या स्वामीनाथन, पीटर सलमा और जेम एलिसन, ये इसके क्या हैं? डिप्टी डायरेक्टर जनरल। और जब डब्ल्यू एच ओ बना था 1948 में तो 61 देशों ने इस पर साइन किए थे, जो कि आज टोटल इसके मेंबर 194 हैं।
डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में टोटल मेंबर कितने हैं? 194। और इसके सिक्स, छः क्या हैं? रीजनल ऑफिस भी हैं, छह रीजनल ऑफिस भी हैं दोस्तों। एक तो मेन तो कहाँ पर है हेड ऑफिस? जिनेवा। कभी पूछ ले कि डब्ल्यू एच ओ के रीजनल ऑफिस कितने हैं? छः। आप लिख लेना, मैं बता रहा हूँ। पहला है कॉन्गो, एक तो कहाँ पर है कॉन्गो, दूसरा अमेरिका में है यूएसए, तीसरा इजिप्ट में है, तीसरा इजिप्ट में है, चौथा डेनमार्क में है, डेनमार्क, पांचवा इंडिया नई दिल्ली में है, पांचवा इंडिया में है नई दिल्ली में, और छठा है फिलीपींस, फिलीपींस। तो छह इसके क्या हैं? रीजनल ऑफिस भी हैं, ठीक है। और इस बार 2020 में इसकी जो थीम है, विश्व स्वास्थ्य दिवस की जो थीम है इस बार, वो है support, support nurses and midwives, midwives, support nurses and midwives. क्योंकि कोरोना बीमारी के खिलाफ ये सब लड़ रहे हैं भाई, आपको पता है डॉक्टर नर्स सब लोग इस बीमारी के लिए भाई अभी भी आपको पता है कि रिसर्च चल रही है कि एक्चुअल में वायरस है क्या और इसकी दवाई कैसे तैयार की जाए। तो इस बार इन्होंने डेडिकेट कर दिया है डब्ल्यू एच ओ ने थीम किसको? नर्सेज, मिडवाइफ्स का मतलब होता है दाइयाँ, समझ गए होंगे, दाई वगैरह जो होती हैं। तो सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स इस बार की क्या है थीम है। तो ये सारा याद कर लेना दोस्तों कि अभी फंडिंग पर जो रोक लगाई है इसके ऊपर जो जो क्वेश्चन बनेंगे डब्ल्यू एच ओ से वो मैंने आपको सारे यहाँ पर करा दिए, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ट्रस्ट करिए, आपको बहुत ही बढ़िया सारा डाटा मिक्स करके दूंगा। इस चीज़ पर आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो बोलूँगा ही भाई, मैं तो बढ़िया डाटा दूंगा, लेकिन बहुत ही मेहनत करके अलग-अलग बुक से आपको कंपाइल करके हम आपको डाटा देंगे, आपको याद करना है और बहुत ही बढ़िया अपने नोट्स तैयार कीजिए, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।